hello dear friends, आप देख रहे हैं allstudyeasily चैनल। आज हम पढ़ेंगे 9th class का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो हर बार क्वेश्चन एग्ज़ाम में आता ही है। देखिए तो हमारा क्वेश्चन है, गर्मियों में पसीना आने से शरीर शीतल क्यों हो जाता है? ठीक है, तो इसका आंसर देखिए, इंसान को पसीना इसलिए आता है ताकि शरीर का तापमान नियंत्रित रहे। इंसान को पसीना किस लिए आता है कि उसका बॉडी का जो टेम्परेचर है वो हमेशा कंट्रोल में रहे, नियंत्रित मतलब कंट्रोल में रहे, ठीक है ना। क्योंकि जब गर्मी बहुत बढ़ जाती है तो शरीर में मौजूद ग्रंथियाँ वो पसीने की बूंदें निकालना शुरू कर देती हैं। जब गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो क्या होता है, हमारे जो बॉडी में ग्रंथियाँ होती हैं वो क्या है, छोटी-छोटी पसीने की बूंदें निकालना शुरू कर देती हैं, ठीक है। जब वह हवा के संपर्क में आने से सूखने लगती हैं तो हमें ठंडक महसूस होने लगती है। देखिए, जब वह हवा के संपर्क में आती है तो उससे क्या है, पसीना हमारा सूखने लगता है, जिससे हमें क्या है, ठंडक महसूस होती है, ठीक है। तो इसलिए हमें शीतल शीतल का अनुभव होता है गर्मियों के टाइम में। ओके, तो ये था आपका इसका आंसर। आप इसे पढ़ लीजिएगा और ये डेफिनेटली एग्ज़ाम में आता ही है, ठीक है। और मेरे चैनल पर आप पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट करके बताएं आपको ये क्वेश्चन कैसा लगा। Thank you.